नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। एक तरफ गृह मंत्री अमित शाह BBC documentary को लेकर बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि BBC के मोदी विरोधी डॉक्यूमेंट्री के साथ ही भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कद और भी बढ़ा है, क्योंकि जितना BBC documentary में पीएम मोदी के खिलाफ दिखाया गया है, उतने ही लोगों ने उसके खिलाफ ही आवाज उठाई है। पीएम मोदी के समर्थन में लोग सामने खड़े हुए हैं। तो दूसरी तरफ दिल्ली में BBC हिंदी के दफ्तर पर इनकम टैक्स की रेड पड़ गई है। एक साथ दो तरीके का काम हुआ है, क्योंकि BBC के डॉक्यूमेंट्री जो बनाई गई थी गुजरात दंगे को लेकर, उसकी फंडिंग पर सवाल उठ रहे थे और दिल्ली में जो BBC का दफ्तर है उस पर भी इस बात के लिए नजर थी कि आखिरकार जो BBC को फंडिंग मिल रही है उसी से ये दफ्तर दिल्ली का भी चल रहा है। कुछ कुछ समय से इस बात की चर्चा तेज हो रही थी कि ये जो BBC देश विरोधी गतिविधियां चलाता है, जिस तरीके से भारत विरोधी एजेंडा अपने पोर्टल और यूट्यूब के माध्यम से चलाता है, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए। क्योंकि BBC हिंदी के वेबसाइट पर जो खबरें छपती है उसमें कहीं ना कहीं एंटी इंडिया होने का सबूत भी दिखाई पड़ता है। कश्मीर को लेकर जितनी खबरें BBC के अंदर देखेंगे उसमें दो बड़ी बातें देखने को मिलती है। एक तो भारत में जो कश्मीर है, कश्मीर को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विवादित बनाने की साजिश BBC करता रहा है। BBC हमेशा कश्मीर को भारत अधिकृत यानी भारत एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर बताता है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर। वो कभी भी कश्मीर शब्द का यूज नहीं करता है, जबकि पूरे कश्मीर पर भारत का ही अधिकार है। और जो पीओके है, पाक अधिकृत कश्मीर, वो केवल भारत के उस कश्मीर के कुछ भाग पर अधिकार जबरदस्ती किए हुए है, जिसके कारण यूएन ने जो भारत और कश्मीर के बीच मध्यस्थता की, उसी का परिणाम माना जाता है। लेकिन जब भी कश्मीर के ऊपर BBC की स्टोरी होती है तो वो उधर के कश्मीर को तो पीओके कहता ही है, ये जो भारत के नियंत्रण में कश्मीर है उसको भी वो भारत प्रशासित कश्मीर कहता है। ये एक बड़ा एजेंडा उसका रहा है। लेकिन उसके साथ ही कश्मीर पर दूसरी स्टोरी भी उसकी रहती है जो सुरक्षा बलों के ऊपर सवाल उठाने वाली है, क्योंकि यूट्यूब से लेकर वेब पोर्टल पर जितनी खबरें BBC देता है कश्मीर को लेकर, उसमें एक नया एजेंडा होता है और वो एजेंडा होता है इस बात के लिए कि वहां के लोग और खासकर घाटी के मुसलमान जो आरोप लगाते हैं सुरक्षा बलों के ऊपर, सेना के ऊपर, सरकार के ऊपर, वो एज it is उसी तरीके से पब्लिश किया जाता है और यूट्यूब पर दिखाया भी जाता है, जो एक तरीके से मीडिया के एथिक्स के भी खिलाफ है, क्योंकि एक पक्ष के आरोप को आप आधार बनाकर सिर्फ प्रोपेगेंडा फैला सकते हैं। यही नहीं, BBC के कुछ और स्टोरी का भी जिक्र करें तो जो भी हिंदुस्तान के अंदर मुस्लिम एजेंडा वाले लोग हैं उसी को ये ज्यादातर तवज्जो देता रहा है। इसलिए ये बात तो सामने आ गई थी कि BBC हिंदी सिर्फ और सिर्फ वेब पोर्टल और यूट्यूब का इस्तेमाल इन्हीं चीजों के लिए करता है जो भारत विरोधी हो, पीएम मोदी के विरोधी हो, और इसी का आधार दिखाई पड़ा BBC के डॉक्यूमेंट्री को लेकर। क्योंकि BBC जब डॉक्यूमेंट्री बना रहा था गुजरात दंगे को लेकर, तो उस समय उसने BBC हिंदी के दिल्ली के दफ्तर का उपयोग भरपूर तरीके से किया। BBC हिंदी के दफ्तर ने ही वो सारे लोगों को इकट्ठा किया जिन लोगों का इंटरव्यू लिया जाना था। यहां पर जब BBC के टीम पहुंची दिल्ली के दफ्तर में, तो यहीं से इन लोगों ने पूरे हिंदुस्तान में शूट किया था और उसमें BBC हिंदी की टीम भी कहीं ना कहीं शामिल थी, चाहे तो पर्दे के सामने से या पर्दे के पीछे से। जितना अरेंजमेंट किया गया था इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने के लिए पत्रकारों का, सामाजिक कार्यकर्ताओं का, मुस्लिम जो पीड़ित माने जाते थे, तथाकथित पीड़ित बताए गए हैं, उन सब के इंटरव्यू के लिए भी यही इसी दफ्तर में बैठकर सारी की सारी योजना बनाई गई थी। और इसलिए जो फंडिंग BBC documentary को मिल रही थी और जो BBC लंदन को जो फंडिंग मिलते हैं सरकार के अलावा, जिस तरीके से कॉन्स्पिरेसी में शामिल होता है, वो उसकी सुई BBC हिंदी के दिल्ली दफ्तर में भी कहीं ना कहीं घूमती हुई दिखाई पड़ी। और इसलिए आईटी की टीम ने वहां सर्वे के लिए, इसको पूरी तरीके से छापा नहीं कहा जा सकता, केवल सर्वे किया जा रहा है, और इसके लिए BBC दफ्तर की में पहुंची। आईटी की टीम जब वहां पहुंची तो सबसे पहले वहां के कर्मचारियों ने और जो वहां के एडिटर हैं उसने विरोध किया, और इस विरोध में पहले दफ्तर के गेट पर ही टीम को रोक दिया गया। पहले आई कार्ड मांगा गया और जब सारी स्थितियां साफ हुई, जब income tax department और पुलिस वालों ने अपना आई कार्ड दिखाया, उसके बाद उन लोगों के अंदर जाने की अनुमति दी गई। बहस भी हुई, लेकिन उसके बाद सारे लोगों का मोबाइल फोन जब्त कर लिया गया ताकि वो अंदर की सूचना बाहर न दे सके। बवाल होने की संभावना भी थी और इसलिए जब आईटी की टीम वहां पहुंची तो सारे कंप्यूटर को भी जब्त कर लिया गया है और सिस्टम को यह खंगाला जा रहा है कि एचआर डिपार्टमेंट में जो सबूत तैयार किए जाते हैं, जो सैलरी से लेकर दूसरे आधार पर फंडिंग के रिकॉर्ड रखे जाते हैं, उसमें कहां-कहां से कितने पैसे आते हैं और उन पैसे का इस्तेमाल किन-किन कामों के लिए किया जाता है। अगर रिपोर्टिंग पर जाने वाले लोगों के लिए, उसके काम करने के तरीकों के लिए, उन लोगों को जो लोग यहां पर परोक्ष तौर पर काम कर रहे हैं, कंसल्टेंसी के स्तर पर काम कर रहे हैं, उन लोगों को कैसे पैसे दिए जाते हैं, ये सारा रिकॉर्ड BBC हिंदी के दफ्तर से ही मिलेंगे। अब लगभग ये तय माना जा रहा है कि BBC के खिलाफ शाह का एक्शन शुरू हो चुका है। एक तरफ उन्होंने ये बात फिर से कही है कि BBC ने जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है उसमें विदेशी कॉन्स्पिरेसी सामने आई है और उस विदेशी कॉन्स्पिरेसी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो पीएम मोदी की छवि खराब करने की कोशिश थी, इसी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा BBC हिंदी का ये दफ्तर भी है। और इसलिए अमित शाह ने जो संकेत दिए उसका इंप्लीमेंटेशन, एग्जीक्यूशन भी शुरू हो चुका है और अब BBC हिंदी के दफ्तर पर ताला भी लगने वाला है। ये जो हंगामा खड़ा होगा इसके बाद ये देखा जाएगा कि किस तरीके से एक पूरा का पूरा सिस्टम इस बात के लिए लगा है कि 2024 में भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से हार जाए, क्योंकि इस पूरे सिस्टम को भरण पोषण करने वाली कांग्रेस और विपक्षी पार्टियों के वो नेता जो चाहते हैं कि इस सिस्टम को बनाए रखा जाए, यानी कि इस देश में विकास को अवरुद्ध किया जाए, जैसा कि पीएम मोदी ने भी संसद के अंदर अडानी के मुद्दे पर और BBC के मुद्दे पर इनडायरेक्टली बोला कि ये वही लोग हैं जो चाहते हैं कि भारत अगर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है तो इससे लोगों को खुशी होगी, लेकिन इन लोगों की परेशानी बढ़ेगी। ये लोग चाहते हैं कि भारत का विकास वैसे ही धीरे-धीरे होता रहे और इसीलिए ये भारतीय जनता पार्टी को कमजोर करने के लिए पूरा जोर लगा देंगे। और इसी जोर लगाने की प्रक्रिया में ये लोग अलग-अलग तरीके से कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं। उसमें केवल BBC जैसी संस्थाएं शामिल नहीं है, बल्कि अल जजीरा भी शामिल है, अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में न्यूयॉर्क टाइम्स भी शामिल है, जो यहां के उन कमजोर नेताओं को बढ़ाने की कोशिश तो करता है, लेकिन मजबूत नेताओं को कमजोर करने की कोशिश करता है। BBC इसमें अव्वल माना जाता है क्योंकि इसने अपना अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क बना रखा है और कहीं न कहीं BBC के उर्दू सर्विस में भारत विरोधी गतिविधियां देखने को मिलती है, भारत के खिलाफ समाचार बनाया जाता है। उसी तरीके से ये BBC जो भी अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क का इस्तेमाल करता है उसको तोड़ मरोड़ कर BBC हिंदी यहां पर पेश करने की कोशिश करती है, जो anti India anti Modi campaign का एक हिस्सा होता है। और ये कांग्रेस और विपक्षी पार्टियों के साथ मिलकर जिस तरीके से कॉन्स्पिरेसी यहां चला रहा है, उसके बाद आईटी का छापा तो पड़ना ही था और उसके साथ ही अब BBC के दफ्तर पर ताला भी लगेगा, क्योंकि जिस तरीके से इन लोगों ने इन तीन चार महीनों में हंगामा खड़ा किया है और अपनी रिपोर्ट के नाम पर प्रोपेगेंडा फैलाया है, उससे तो यह साबित होता है कि इसकी फंडिंग करने वाले लोग भी वही हैं जो वायर के हैं, जो द प्रिंट के हैं, क्विंट के हैं, और ये सारे के सारे मीडिया नेटवर्क मोदी और भारत के खिलाफ इसीलिए कॉन्स्पिरेसी में संलिप्त रहते हैं क्योंकि इनको फंड ही नहीं मिलता बल्कि एक सपोर्ट भी मिलता है। और ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान में वही सिस्टम रहे जो पिछले साठ सत्तर सालों से चलता रहा, वही लोगों को तवज्जो मिलता रहे जो पिछले साठ सत्तर सालों में भारत को खोखला करते रहे। और इसलिए BBC के दफ्तर पर यह छापा इस बात का संकेत है कि अगर तुम देश के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करोगे तो चाहे तुम मीडिया में हो या फिर बिजनेस में हो या फिर किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ में चला रहे हो, तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई होकर ही रहेगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बन रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।